अरे अरे बच्चों, तुम ये क्या कर रहे हो? तुम रामू काका की गाड़ी से फल क्यों चुरा रहे हो? हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। यह रामू काका की गाड़ी है और रामू अपनी गाड़ी में ढेर सारे फल भरकर शहर ले जा रहा है। तभी राजू की नजर रामू काका की गाड़ी पर पड़ती है।
अरे वाह, रामू काका फल बेचने जा रहा है। <laughs> मैं आज फिर फल चुराऊंगा। <laughs>
और इस तरह से दौड़कर राजू गाड़ी के ऊपर लटक जाता है।
<laughs> कितने मीठे फल होते हैं रामू काका के बाग के। <laughs> आज तो मैं जी भरकर आम खाऊंगा। अरे वाह, आड़ू भी हैं <laughs> और ये क्या, मौसम्बी भी हैं। <laughs> ढेर सारे फल खाऊंगा मैं आज। ये गाड़ी कैसे रुक गई? लगता है रामू काका को शक हो गया कि गाड़ी में कोई है। चलो मैं भाग जाता हूँ। अरे रुक जा शैतान लड़के, ये तो तेरा रोज का नाटक हो गया। ये राजू का बच्चा रोज मेरी गाड़ी में चढ़ जाता है और मीठे फल चुरा कर भाग जाता है। आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा शैतान लड़के, रुक तू एक बार, अभी बताता हूँ मैं तुझे। ला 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 ला, तुम मुझे नहीं पकड़ पाओगे रामू काका, <laughs> क्योंकि मैं तुमसे तेज दौड़ता हूँ। ला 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 ला, <laughs> मुझे आम मिल गया। रुक जा शैतान लड़के, अगर तू मेरे हाथ आया तो तेरी खूब पिटाई करूंगा। तू रोज रोज मेरी गाड़ी में घुस जाता है और आम चुरा कर ले जाता है। कितना बदतमीज है ये बच्चा। लगता है इसके मम्मी पापा ने इसे यही सिखाया है, चोरी करना और बदतमीजी करना। हाँ चलो मैं अपनी गाड़ी लेकर शहर चला जाता हूँ।
और इस तरह से रामू अपनी गाड़ी चलाकर शहर की तरफ जाने लगता है।
अरे वाह, मजा आ गया, मुझे तो बड़ा सा आम मिला है। चलो सोनल स्वीटी के घर जाकर आराम से खाऊंगा।
अरे ये क्या, ये तो मोटा लाजू आ रहा है। इसके पास तो बहुत बड़ा आम है। लाजू मुझे भी आम दे दे।
क्यों, तुम्हें आम क्यों दे दूं? पता है मैंने कितनी मेहनत से चुराया है इसे रामू काका की गाड़ी से। चलती गाड़ी में चढ़ गया था मैं। मैं अपना आम तुम्हें बिल्कुल नहीं दूंगा। हम्म,
आम देख कर तो मेरे मुंह में भी पानी आ रहा है। लाजू थोड़ा सा आम मुझे भी दे दे, फिर जब मेरे पापा लाएंगे तो मैं तुझे आम दे दूंगी।
नहीं, मैं नहीं दूंगा तुम्हें आम, चलो भागो यहाँ से, बुक्कड़ कहीं की। हम्म, ये आम तो मैं अकेला खाऊंगा, मीठा रसीला आम इतनी मुश्किल से चुराया है मैंने रामू काका की गाड़ी से। हम्म, अरे वाह, कितना मीठा है ये आम, हम्म, जल्दी से खा जाता हूँ। रामू काका की गाड़ी में मीठे आड़ू थे, मेरा मन कर रहा है वो भी खा लूं।
तभी रामू काका की गाड़ी सीता के घर की तरफ आ जाती है। रामू काका सीता की गली से होते हुए बाजार की तरफ जा रहा होता है। लेकिन ये क्या, रामू काका की गाड़ी तो अचानक से बंद हो जाती है। लगता है गाड़ी खराब हो गई है।
अरे ये क्या हुआ? मुझे तो पहले ही बहुत देर हो रही है, मुझे फल बेचने के लिए जाना था, लेकिन अचानक से मेरी गाड़ी कैसे बंद हो गई? चलो चेक करता हूँ, लगता है टायर में हवा नहीं है। अरे ये क्या, टायर में तो पूरी हवा है। चलो पीछे वाले टायर में देख लेता हूँ, शायद इसमें कोई प्रॉब्लम है। अरे ना ना, पीछे वाले टायर में भी पूरी हवा है, फिर ये गाड़ी कैसे बंद पड़ गई, समझ नहीं आ रहा। चलो देखता हूँ, लगता है गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो गया है। हाँ, अरे बाप रे, गाड़ी में तो पेट्रोल ही नहीं बचा। अब मैं क्या करूँ? यहाँ से पेट्रोल पंप तो काफ़ी दूर है, अब मुझे पैदल ही चलकर जाना होगा पेट्रोल लेने। चलो देखता हूँ कुछ मिल जाए मुझे। अरे ये बाल्टी सही रहेगी, मैं ये बाल्टी भरकर ले आता हूँ पेट्रोल, फिर अपनी गाड़ी में डालूंगा।
इस तरह से रामू पेट्रोल लेने के लिए चला जाता है और तभी राजू की नज़र रामू की गाड़ी पर पड़ती है।
आ जाओ दोस्तों, देखो रामू काका की गाड़ी।
क्या कहा, रामू काका की गाड़ी? <laughs> मैं भी फल खाऊंगी। अरे वाह, जल्दी से चढ़ जाती हूँ। अरे बाप रे,
<laughs> स्वीटी गिर गई, गिर गई, बड़ा मजा आया।
चुप हो जा राजू, वरना तुझे गाड़ी से नीचे फेंक दूंगी मैं। हम्म, चलो जल्दी से चढ़ जाती हूँ। रुको मैं भी आती हूँ। अरे वाह, इस गाड़ी में तो ढेर सारे फल दिख रहे हैं।
चलो दोस्तों, ढेर सारे फल खाएंगे।
हाँ, मुझे तो ये आड़ू बहुत मीठे लग रहे हैं। <laughs> मैं तो थोड़े से खा लेती हूँ और ढेर सारे अपने घर लेकर जाऊंगी बाद में खाने के लिए। हम्म, कितने अच्छे हैं ये। <laughs> मैं भी फल खाऊंगा, लुको मैं भी फल खाऊंगा। सोनल, स्वीटी दीदी, हम्म, मीठे मीठे आम खाऊंगा, आलू भी खाऊंगा। हम्म, हम्म, हम्म। और इस तरह से छुटकी भी वहां पर आ जाती है। मैं भी फल खाऊंगी दीदी, मुझको भी दे दो, एक फल दे दो ना। मैं नहीं दूंगी, पहले मुझे खाने दे छुटकी। दे दो मुझको भी फल चिंटू, प्याले चिंटू फल दे दो, मैं भी खाऊंगी। हाँ मेरी प्याली छुटकी दोस्त, ये लो तुम भी फल खा लो। <laughs> तभी यहाँ पर चिंटू एक फल नीचे गिरा देता है। शुक्रिया चिंटू, शुक्रिया। चिंटू अच्छा दोस्त है। सोनल दीदी गंदी है, गंदी दीदी गंदी। तभी यहाँ पर रामू काका आ जाता है और वह बच्चों को फल चुराते हुए देख लेता है।
अरे बाप रे, ये क्या, मेरी गाड़ी में इतने सारे चोर घुस गए। ये राजू का बच्चा अपने सभी दोस्तों को लेकर आ गया। आज मैं इन्हें बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। रुको शैतान बच्चों।
अरे भागो, रामू काका आ गए, भागो।
कहाँ भागोगे तुम? रुको, आज तो मैं तुम सबको पुलिस के हवाले करूंगा।
भागो, रामू काका आ गए, जल्दी से भागो। और इस तरह से छुटकी वहां से भाग जाती है और वह भागते भागते सीधा सीता के घर पर पहुंच जाती है।
यहाँ पर राधा, सीता और बेला आपस में बातें कर रही होती हैं। अरे छुटकी, क्या हुआ? सीता आंटी, राधा आंटी, लामू काका ने चिंटू को पकड़ लिया, सोनल को भी पकड़ लिया। क्या कह रही हो छुटकी तुम? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। आखिर रामू भाई क्यों पकड़ेगा सब बच्चों को? हाँ हाँ छुटकी, बताओ बेटा क्या हुआ है? किसने पकड़ा है बच्चों को? कहाँ पर है सभी बच्चे छुटकी? आंटी, लामू काका ने बच्चों तो बदल लिया, बच्चे खेल रहे थे, लामू काका ने पतला, पुलिस तो बुलाए दे, पिताई लदाए दे। अरे ये छुटकी क्या बोल रही है? मुझे तो लगता है बच्चे मुसीबत में हैं। छुटकी कहाँ पर है सब लोग? तुम मुझे अपने साथ लेकर चलो बेटा। चलो राधा, तुम भी मेरे साथ चलो, लगता है बच्चे किसी परेशानी में फंस गए हैं। हाँ दीदी चलिए, मुझे भी यही लगता है। छुटकी बेटा चलो हमारे साथ और बताओ कहाँ पर है सभी बच्चे। चलो आंटी, मैं लेकर चलती हूँ, जल्दी जल्दी चलो। तभी यहाँ पर रामू काका पुलिस को फोन कर रहा होता है।
थानेदार साहब जल्दी से आ जाइए और इन शैतान बच्चों को गिरफ्तार कर लीजिए। ये रोज मेरे फल चुराते हैं। ये राजू तो एक नंबर का चोरटा है। रामू काका, मैं आगे से कभी चोरी नहीं करूंगा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे भूल हो गई। हाँ, हाँ, हाँ।
अरे क्या हुआ, तुम क्यों रो रहे हो राजू? अरे बच्चों तुम यहाँ क्यों डरे सहमे खड़े हो? और रामू तुम्हें शर्म नहीं आती, छोटे बच्चों को किडनैप करना चाहते हो? मम्मी बचाओ बचाओ मम्मी, रामू काका पुलिस को बुला रहे हैं। बचाओ मम्मी, मुझको भी बचाओ, लामू काका से बचाओ, हमको फल नहीं खाने देते गंदे लामू काका। तुम ये क्या कह रहे हो चिंटू? रामू ने तुम्हें गुस्सा किया? आखिर तुमने कुछ तो किया होगा बेटा, बताओ क्या हुआ है? रामू बताओ पूरी बात क्या है, आखिर क्या हुआ? हाँ हाँ रामू, क्यों तुम इतने छोटे बच्चों को पुलिस के हवाले करना चाहते हो? बताओ मुझे, तुम्हें शर्म नहीं आती?
अरे मेरी बात सुनो सीता भाभी, मेरी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो गया था और मैं पेट्रोल लेने के लिए गया तो मैंने देखा कि राजू और उसके सभी दोस्त मेरी गाड़ी से फल चुरा रहे हैं। और राजू की तो ये रोज़ की आदत है, ये कभी मेरे बाग से फल चुराता है तो कभी मेरी गाड़ी से फल चोरी करता है। अब तुम ही बताओ सीता भाभी, मैं आखिर क्या करूं?
अरे ये तो बहुत गलत बात है बच्चों, तुम्हें चोरी नहीं करनी चाहिए। मुझे माफ़ कर दीजिए रामू भाई, बच्चों ने बहुत बड़ी गलती की है। देखो बच्चों, अगर तुम्हें फल खाने थे तो तुम मुझे बोल देते, मैं रामू से खरीद कर तुम्हें फल दे देती। चोरी करना तो बहुत गंदी बात है, हमें माफ़ कर दीजिए रामू काका।
आप हमें थोड़े से फल दे दीजिए। वो क्या है ना, आपके बाग के फल बहुत मीठे हैं और खाने का बहुत मन करता है।
अरे बच्चों, ये तो तुम मुझे पहले भी कह सकते थे, चोरी करना तो गंदी बात होती है। देखो तुम्हें चोरी नहीं करनी चाहिए, मैं तुम्हें कुछ फल दे दूंगा, तुम चिंता मत करो।
आपका शुक्रिया रामू भाई, मैं आपको पैसे दे दूंगी। आप बच्चों के लिए एक टोकरी फल दे दीजिए और बच्चों की तरफ से मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ। बच्चे आगे से कभी फल चोरी नहीं करेंगे रामू भाई, आज के लिए माफ़ कर दीजिए।
ठीक है सीता भाभी, यह लीजिए, मैंने टोकरी फलों से भर दी है। लो बच्चों, घर जाकर मजे से खाना और कभी भी चोरी नहीं करना। चोरी करना पाप है, उसके सर पर सांप है।
आपका शुक्रिया रामू भाई। चलो बच्चों, अब घर चलते हैं। मैं तुम्हें अच्छे से फल खिलाऊंगी और आगे से कभी चोरी नहीं करना, ठीक है ना? और इस तरह से सभी बच्चे खुशी-खुशी घर की तरफ चले जाते हैं और जाकर मज़े से फल खाते हैं। रामू काका भी अपनी गाड़ी लेकर वहाँ से जाने लगता है। आपका शुक्रिया रामू भाई, आप तो सच में बहुत ही भले इंसान हैं। चलो मैं जाती हूँ, बच्चों को थोड़ा सा अच्छे से समझाऊंगी, कभी ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। और इस तरह से रामू अपनी गाड़ी में पेट्रोल डालता है और जल्दी से अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर कर फल बेचने के लिए शहर चला जाता है। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मिलेंगे नई कहानी के साथ। बाय बाय दोस्तों।